एलो फ्रेंड्स एंड वेलकूम तो माई चैनल बी ए कंप्यूटर एक्सपर्ट माईक्रोसोफ वर्ड के इस वीडियो टुटोरियल में हम सीखेंगे छे अलग अलग तरीकों से टेबल बनाना और अपने डेटा को मेंटेन करना अगर आप ये सारे उप्षन सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंट तक जरूर देखिए ये है टुटोरियल लेसन नमबर 13 और इसका टोपिक है वीडियो का प्रेक्टिकल स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार रहे हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उस पर भी क्लिक कर दीजिए पर क्लिक करेंगे यह जो छोटा सा डॉट बना हुआ है जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके पास यह ओक्षन साएंगे सबसे पहला ओक्षन तो बोक्स से टेबल बनाने का है उसके बाद इंसर्ट टेबल ड्रो टेबल पर टेबल टेबल एक्सल स्प्रेडशीट वाली टेबल बनाना या फिर क्विक टेबल तो इन छे तरीकों से हम MS Word में टेबल बना सकते हैं सबसे पहले हम करेंगे यह वाला ओक्षन तो इसमें जैसे कि आपको उपर यहां पर दिखाता है जहां पर यह अभी इंसर्ट टेबल लिखा हुआ है जैसी आप अपना माउस का पॉ यहां तक इस सेल पर पॉइंटर ले जाकर और दिखा कि उपर 4 into 6 टेबल लिखा हुआ है इसका मतलब है इसमें 4 columns और 6 rows बनेगी जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो MS Word में जो आपका पेज है उस पर यह टेबल बनके आ जाएगी इस टेबल में मैं आपको basic information दे रहता ताकि आपको इसका basic पता चल जाए जैसे कि आप इसमें कुछ भी कभी भी type करेंगे type करने के बाद अगर आप अगले box में जाना चाहते है तो आप tap button का use कर सकते है जो keyboard में होता है तो tap button प्रेस करने से आप अगले वाले box में चले जाएंगे इसके अंदर आप कुछ type कर सकत हैं फिर next box में या नहीं cell में जाने के लिए इनमें जो ये box होते हैं अलगलग इनको हम cells बोलते हैं cell C double L तो जब हम tap button दबाते हैं तो ये next next box में automatic चला जाएगा कर सकते हैं जब आप last में कुछ भी type कर देंगे उसके बाद फिर tap दबाएंगे तब भी आप next box में जा सकते हैं next line में और वैसे आप keyboard में जो arrow बटन है उनसे भी आप उपर निच्छे जाएं बाएं कहीं पर भी जा सकते हैं तो इस तरह तो आप type कर सकते हैं करना है तो आप जब उसकी line के left side में ले जाएंगे अपने mouse का pointer तो वो उल्टा mouse का pointer हो जाएगा और फिर जैसे ही आप उस पे click करेंगे तो वो पूरी line select हो जाएगी जैसे कि अभी मैं इस row को select करना चाहता हूं third row को तो मैं इसके left side में ले जाकर mouse को pointer देखिए अगर आप देख रहे हैं तो mouse को pointer इस side है जैसी आप इसको table की left side में ले जाएगे तो mouse को pointer right side की तरफ direction हो जाएगा इसका इसका मतलब है अब यह select करने के लिए ready है तो जैसी आप किसी row के click करेंगे ऐसे तो वो पूरी row select हो जाती है इसका फाइदा ही होता है कि आप पूरी row को ऐसे select कर करना है बोल्ड करना है वो सभी option इसके उपर apply कर सकते हैं तो यहां से मैंने जैसे बोल्ड कर दिया और फिर इसका color भी red कर दिया कुछ भी आप changing करना चाहें जो text पर font formatting होती है वो आप कर सकते है अगर आपको कई row select करनी है तो आप ऐसे click तबा कर और नीचे drag करके mouse का click आप पिर ऐसे click click करके और अलग-अलग particular भी select कर सकते है एक साथ तो अगर आप अलग-अलग select करने चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा click click करना पड़ेगा control button press करके तो यहाँ पर मैंने click किया तो यह row select होगी उसके बाद अगर आप shift बटन दबा कर और फिर नीचे वाली row को select करेंगे तो जो आपने पहली row select की थी और जो अभी last में shift बटन दबा के click किये row वहाँ तक की सारी row बीच में जो जितनी भी है वो select हो सकते हैं उसके बाद अगर आपने कोई column select करना है तो यह उपर column की line है यह वाली line इसके उपर जब आप arrow का symbol ले जाएंगे यानिकि आपका mouse को pointer ले जाएंगे तो यह down arrow का symbol दिखाएगा ऐसे जैसे ब्लैक कलर में यह down arrow का symbol दिखा रहा है जैसी आप इस column पे click करेंगे तो य सकते हैं अगर आपको लगातार column select करना है जैसे मैंने पहले column से ले के class तक यह प्रूम लगातार करना है तो आप या तो पेले column पे click करके और mouse को ब्रूर्ष को उसको drag करके वहां तक ले जाएंगे तो 3 कोलम ऐसे भी select कर सकते हैं नहीं तो आप पहले कोलम पर ऐसे click करके इसको select कर लीजिए उसके बाद shift button दबाकर और तीसरे कोलम पर click कर देंगे तो जो पहले और तीसरे कोलम के बीच में जितने भी columns होंगे वो सभी select हो जाएंगे तो अ आपके टेबल पे यहाँ पर टोप लेफ्ट में एक बटन दिया होता है तो आप इसको जैसी प्लस का बटन सा दिख रहा है इसको जब आप क्लिक करेंगे तो आपकी पूरी टेबल स्लेक्ट हो जाएगी फिर आप इस पे कोई भी पर्टिकलर फॉन्ट का स्टाइल या कुछ भी मतलब कलर वगयर अपलाई करना है फॉन्ट की फॉर्मेटिंग आप कुछ भी कर सकते हैं जो यहाँ पर होम टैब में दी होती है अगर आप किसी कॉलम को मतलब चोड़ा बेड़ा करना चाते है नहीं खुला करना चाते है नेरो करना चाते है तो उसके लिए जिस भी कॉलम को आपने चेंज करना है उस कॉलम की जो लाइन होती है यह जैसे वर्टिकल लाइन है इस पर जब यह इधर उधर एरो वाला तो इस तरह आप कोलम की width को line पर ले जाकर जब उसके उपर double arrow का symbol आता है तो click करके ऐसे सरका सकते हैं ऐसे row में होता है कि आप row पे click करके ऐसे किसी भी line पे click करके उसको ऐसे सरका सकते हैं तो ये option हमारे basic हैं जो हमको पता होने चीएं अब table आपने इतनी बना दी कितनी 4 कोलम और 6 row की हमने table बनाई थी तो अगर आप इसमें 7 row, 8 row ऐसे लेना चाहते हैं तो आपको table के सबसे last वाले cell पर click करके और फिर keyboard में tap button दबाना पड़ेगा तो जैसे ही आप tap button दबाएंगे एक row हो रहा जाएगी अगर इसके बाद फिर एक row लेनी है तो आपको last वाले box पर click करके फिर tap button दबाना है इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं अलग-अलग row ले सकते हैं जो इसके delete करने वाले option है या जो extra options है वो मैं आपको ये table tools में next जो वीडियो टुटोरियल आएंगे उनमें बताऊंगा क्योंकि ये topic का भी हमारा सिर्फ table को बनाने से related अलग-अलग जो तरीके हैं उनसे जुड़ा हुआ तो इस वीडियो में सिर्फ हम बनाने से related जो options हैं वो ही सीखेंगे वैसे हमारे जो extra option होते हैं design या formatting या layout से related वो हमको उपर यहाँ पे table tools में design tab में मिलेंगे जैसे कि मैं आपको indicate करके दिखा रहा हूँ या फिर आपको layout वाले tab में मिलेंगे ये वाले option इनमें advanced तरीके से आप उनको manipulate कर सकते है data को टेबल के अंदर delete करना है आपको sorting करनी है को merging करनी है या space बरबर करना है या position set करनी है तो यह वाले options होते हैं इसको हम further next videos में discuss करेंगे ये था हमारा पहला जो तरीका जिसमें हम boxes को select करके और ऐसे table बना देते हैं अगर आप table को delete करना चाहते हैं तो आपको table tools में layout में जाना इसमें जाकर और आपको delete table पर क्लिक करनا है जैसि है आप delete table पर क्लिक करेंगे तो आपका ये जो आपने table बनाई थी ये फूली delete हो जयेगmy ये तो था हमारा पहला option जिससे आप table मना सकते हैं दूसरा option है insert में table वाले इस option में insert table जैसे आप insert table पर click करेंगे तो आपके पास ये screen आएगी इसमें आप से सबसे पहले पूछ रहा है table का size यानि की number of columns और number of rows तो यहाँ पर आपको जितने भी column चाहिए वो आप type कर सकते हैं जैसे मिले को मुझे 4 column चाहिए तो मैंने 4 type कर दिया row मुझे चाहिए मान लीजिए 10 तो मैंने यहाँ पर 10 type कर दिया उसके बाद यहाँ पर नीचे कुछ auto fit के option है auto fit का मतलब क्या होता है automatically fit हो जाना जानि कि जो भी आप text लिखेंगे या जो भी type करेंगे उस पर column या जो आपकी row है वो automatic fit हो जाएं तो यह option कैसे काम करेंगे अभी जो इसमें यह दिखा रहा है fixed column width auto आप यह तो यह option select कर सकते हैं या फिर auto fit to window कर सकते हैं अभी फिलाल यह दोनों option same है क्योंकि यहाँ पर अभी auto वाला option लिखा हुआ है auto type किया हुआ है इसका मतलब है automatically यह पूरी हमारी जो MS Word का page होता है उसकी जो हमारी margin को छोड़ के बाग की जगा होती है जो हमारा indentation होता है उतनी बड़ी table बना देगा जैसे कि हमारी table बनेगी यहां से यह जो यह point रहे यहां तक यहां से और यहां पर बंद होता है हमारा margin का point तो जो हमारे indentation का लिखने की जगा अगती है न जो उसके अंदर हमारी यह table बनेगी जैसे यह setting करके हम ok करेंगे तो आप देखेंगे कि यहां पर मेरे 1,2,3,4 column आगे है और यह हमारी 10 row आगी है तो इस तरह हमारी यह table create हो जाएगी और आप देखेंगे कि यह table कहा से कहा तक बनी है margins वाली जगा को छोड़ कर जिस area में हम type कर सकते थे यानि जितना हमारा typing area था उतनी ही fit होकर यह table बन जाएगी अभी मैं इसको ctrl z कर रहा हूँ ताकि मैं आपको आगे वाले option बता सकूँ नहीं तो आप इसमें layout में जाकर इसको delete भी कर सकते है delete table से तो बात एक ही है ctrl z से वो back हो जाता है और आप delete table से भी delete कर सकते है उसके बाद next option इसके अंदर होता है insert table में अगर आप fixed column बिट आटो करते है या auto fit to window करते है तो बात एक ही है जैसे मैं आपको auto fit to window करके दिखा रहा हूँ सेम भई measurement लिखके यानी कि 4 column और 10 row उसके बाद मैंने ok किया तो अब मैंने auto fit to window किया हूँ है आप देखेंगे कि same वैसी टेबल बनेगी उतनी fit आएगी जितना हम टेक्स्ट का area type करने का होता है अब ही मैं इसको control z कर रहा हूँ लेकिन fixed column width वाले इस option में क्या फरक है अगर आप यहाँ पर inch लिख देते हैं यह inch में होता है जैसे कि मैं यहाँ पर 4 column और 10 rows कर रहा हूँ और यहाँ पर fixed column width में अगर मैंने कर दिया एक inch इसका मतलब क्या है कि आपके जितने भी columns हैं वो हर एक column आपका एक एक inch का आएगा यानि कि आपकी table की जो width होगी वो अब 4 inch हो जाएगी जैसे कि मैं इसको okay कर रहा हूँ तो आप देखेंगे table के बाहर click करके देखें टेबल के नीचे आप click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर यह 4 inch है तो हमारी table देखो 4 inch के ब्रबर ही table बनी है क्योंकि हर एक column की width यह पहले column की width एक inch है फिर 2 inch है दूसरे column की width और यह 3 inch है तो इस तरीके से आपकी fixed column width यान मैं इसको ctrl z कर रहा हूँ उसके बाद next option है इसमें insert table में auto fit to contents contents क्या होता है जो आप type करते हैं यानि कि जो भी आपने matter type किया होगा उसको contents बोलते हैं तो auto fit to contents का मतलब है जितना आप type करेंगे उतना ही column की width बढ़ती जाएगी और जितना आप काटेंगे उसको text को कम लिखेंगे उतना ही automatic fit रहेगा यह उसी तरह काम करेगा जैसे कि एक rubber band काम करता है किसी भी चीज़ पर आगर आप rubber band लगा देते हैं तो वो tight से हो जाता है यानि कि fit हो जाता है वैसे ही ये काम करेगा तो जैसे मैंने column 5 ले लिए और example और row ले लिए मैंने 10 उसके बाद auto fit to contents कर दिया और okay करने से हमारे पास table ऐसी बनेगी और इसमें आप जीतना type करते जाएंगे जैसे मैं type कर रहा हूं कुछ भी तो आपकी column की width बढ़ती जाएगी जैसे मैं next box में यानि कि cell में जाने के लिए tab button दबा रहा हूं और फिर मैंने कुछ लिखा तो आप देख रहे हैं कि column की width तो उतनी बढ़ती जा रहे है जितना आप type कर रहे हैं यानि कि अगर आप इसको text को कम कर देते हैं अगाट कर तभी automatic तभी उस पर fit रहेगी तो इस त्रीके से आप क्या कर सकते हैं इसमें auto fit to content वाला option यूज कर सकते हैं अभी मैं इसको control z कर रहा हूं ताकि यह back हो जाए उसके बाद insert table में हम फिर गए अभी देखिए जैसे जब भी मैं कोई column या row के number type कर रहा हूं तो वापी से यहाँ पर 5 और 2 लिखा आ जाता है जैसे आप देखेंगे अप column में फिर 5 आ गया और 2 लिखा आ गया पिछली बार मैंने 4 column और 10 row की थी फिर उसके बाद मैंने 5 column और 10 row की लेकि remember dimensions for new tables इस option को ओन रखना है इससे क्या होगा जैसे कि अगर मैं आप यहाँ पर 3 columns और यहाँ पर 12 row ले रहा हूं और मैंने कर दिया इसको remember dimensions for new tables अब मैं ok करूंगा तो वो 3 column और 12 row वाली table तो बन गी लेकिन जब मैं इसको ctrl z करके वापिस उस option में जाऊंगा तो वो वहाँ पर 5 और 2 नहीं दिखाएगा जो मैंने last time लिखा था वही लिखा दिखाएगा यानि कि वो setting हमारी यहाँ पर यह रिमेंबर करेगा क्योंकि हमने यह option क्या किया था on किया था remember dimension for new tables अभी आप देखेंगे तो यह option हट गया है यानि हर बार जब भी आपको वो remember करना है next time के ल पहला option था हमारा यह पहला तरीका जिससे हम टेबल बना सकते हैं दूसरा तरीका हो गया insert table थर्ड जो तरीका है टेबल बनाने का वह होता है ड्रा टेबल ड्रा का मतलब ड्राइंग की तरह जैसे हम box वगरा बनाते हैं वैसे ही जैसे कि इसमें icon में भी pencil का symbol है तो ड्रा ऐसे ड्रैग करके और click को छोड़ेंगे तो वहां तक एक box बन जाएगा फिर आपने जितनी भी row की लाइन खिचनी है ऐसे खिचनी है click click करके click किया और फिर यहां तक drag कर दिया आपने click को तब छोड़ना है जैसे कि आपने लाइन खिची तो आपने यहीं पर नहीं छोड़ कोलम में अगर आप यहां से यहां तक लाइन बनाएंगे तो इतनी लाइन बनेगी सिर्फ अगर आप इसको click करके नीचे तक drag करेंगे जब यह लाइन नीचे तक बन जाएगी तब आपने click को छोड़ना है तो तब आपकी यह लाइन बनेगी तो इसमें यह time consuming process है क्योंकि अगर आप इसमें इसमें दो फायदे हैं ठीक है एक तो आप किसी दी लाइन को कहीं पर भी drag कर सकते हैं दूसरा pencil से ड्रा करना असान है लेकिन इसमें time ज्यादा लगेगा क्योंकि अगर आपको 20 रू बनानी है और 5 कोलम बनाने है तो insert table वाला तरीका असान था और इसके अ इसमें आप maximum सिर्फ 10 by 8 यानि की 10 कोलम और 8 रो जितना ही बड़ी table बना सकते हैं तो अगर आप ज्यादा बड़ी table बनाना चाते हैं उसके लिए तो insert table वाला option best है और अगर आप छोटी table बनाना चाते हैं उसके लिए draw table यूज़ कर सकते हैं या फिर ये table यूज़ कर सकते है जो हमने पहला फरीका किया था तो इस तरीके से draw table वाले option से आप pencil की तरह ये ऐसे box बना कर और लाइने खीच के table बना सकते हैं अभी मैं इसको control Z कर रहा हूँ ताकि ये back हो जाए और मैं आपको next option सिखा सकूँ उसके बाद next इसका option है convert text to table अभी ये option highlight नहीं है तो ये common sense की बात है कि ये क्या कर रहा है convert text to table यानि कि जो आपने text type कर रखा है तो उसको ये table में convert करेगा अभी फिलाल आपने कुछ भी matter type नहीं कर रखा तो इसलिए ये वाला option highlight नहीं है इसको समझने के लिए हम क्या सबसे पहले एक simple text वाली table बनाएंगे जैसे कि for example मैंने यहाँ पर लिखा पर name फिर बादन दबाया ठीक है टाप बटन दबा कर मैंने लिख दिया marks फिर 1 बटन बर फिर मैंने लिख तो यह पर हम नहीं होता हमेश इसलिए आ रहा है अगर आप इसको इग्नोर करना चाहें तो राइट क्लिक करके इग्नोर आल कर सकते हैं नहीं तो ऐसे कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि प्रिंट में यह नहीं आता सिर्फ इंडिकेट करता है तो यह सपेलिंग ग्रमर में जब आगे option करेंगे तब मैं आपको detail में बताऊंगा तो फिर मैंने tab बटन दबा कर फिर health लिख दिया और remarks में लिख दिया कुछ भी जैसे और उसके बाद enter ऐसे करके हम table जो बना रहे हैं यह table जो हमारी यह tab से बन रही है simple text है कोई हमने line नहीं किची कुछ नहीं किया इसको अगर आप line वाली table में convert करना चाहते हैं जो actual table का format होता है उसमें convert करना चाहते हैं तो आपको ऐसे लिख कर इसको select करना है select करने के बाद आपको यह table में जाना है और उसके बाद देखिए यह option highlight हो गया convert text to table यानि इस text को table में convert करना है जैसे ही आप इस पे click करेंगे तो आपके पास यह option आएगे यह वैसे तो automatic detect कर लेता है कि आपके column कितने है 5 columns है लेकिन हमने तो क्या किया है 4 column लिए है तो जो आपका यह starting वाला column था खाली जो हमने टैब दिया था उसको यह count कर रहे है तो आपको यह ध्यान रखना है कि जो भी आप खाली टैब भी दबाएंगे तो उसको भी एक column count करेगा अभी फिलाल यह 5 column है जैसे पहला खाली है फिर name फिर marks class और remarks तो यह 5 columns को count कर रहे है और fix column विट थाटो या इन में से जो भी हमने setting auto fit वाली करनी है वो click कर सकते है उसके बाद नीचे separate text add यह वाला option जो है यह automatic detect करता है क्योंकि हमने tab दिये थे तो यहाँ पर tab वाला option automatic highlight है अ जैसे कि name enter marks enter फिर उसके बाद glass enter फिर remarks enter तो automatic यहाँ पर paragraph आ जाएगा अगर आपने commas लगा रखे हैं जैसे कि name comma marks comma class comma remarks comma अगर ऐसी table बना रखी है type करके तो automatic यहाँ पर commas select मिलेगा आपको और कोई other symbol लगा रखे है तो वो symbol automatic यहाँ पर मिलेगा अभी क्योंकि फिलाल हमने tab अब यूज कर रखे हैं तो यहाँ पर automatic tab selected है और जैसे हम ok करेंगे तो हमारे 5 column वाली यह table बन जाएगी by chance आपने यह table बना दी और आपको पहला column खाली दिख रहा है अगर आप पहला column नहीं रखना चाहते तो आप पहले column में किसी भी cell पर click करके ठीक है उपर table tools में layout में ज आपने text type किया था उससे आपने actual एक table बना दी यह होता है insert में table में convert text to table अभी मैं इसको ctrl z कर रहा हूँ उसके बाद next option है आपका Excel spreadsheet अब जैसे कि हमको पता है कि Excel जो रहा है एक अलग software है इसका MS Word में नहीं आता है यह लेकिन MS Word से अलग software है तो MS Word में अगर हम Excel की कोई table बना कर लाना चाहते हैं तो वो ला सकते हैं जैसे कि कई काम ऐसे होते हैं total करने वाले या फिर percentage निकालना या Excel में formulas होते हैं तो अगर आपको formulas लगा कर table में और फिर उस table को यहाँ पर लाना चाहते हैं Excel से तो आपको अलग से Excel कोलने की जरूरत नहीं है आप यही से Excel spreadsheet को कोल कर और उसमें formula बगारा जो भी formatting करनी है वो करके और यहाँ पर table ला सकते हैं अगर आपको Excel के formulas जो basic formulas हैं नहीं पता तो मैंने उपर i button में एक Excel के basic formulas की वीडियो का link दिया हुआ है आप उसके click करके और वो वीडियो देख सकते हैं और Excel में जो हमारे daily routine में use होने वाले formulas हैं वो भी सीख सकते हैं तो अभी फिलाल इसमें हमने Excel spreadsheet पर click किया जैसे ही आप इस पर click करेंगे तो आपके पास MS Word में ही एक Excel की sheet खुल जाएगी ठीक है और आपके पास table का area होगा जैसे कि आपको अगर आपने MS Word के बाद MS Excel सीखा या फिर आपने MS Excel के वीडियो देखे होंगे तो उसमें मैंने बत numbering भी असानी से दे सकते हैं जैसे कि मैं आपको एक example बता रहा हूँ जब आप ये table बनाते हैं जैसे मैंने serial number लिखके enter कर दिया जैसे जब भी आप ये table बनाएंगे तो आपके पास उपर menu में सारे यह आप देखेंगे conditional formatting, format as table, cells यह सभी न Excel के options खुल जाएगे ठीक है MS Word मे नहीं आपका पूरा Excel open हो जाएगा यह आप Excel के सारे options यहां पर यूज कर सकते हैं इस table में तो serial number लिखने के बाद मैंने अगले box में 1 लिखका और इसको फिर 2 लिखका और इन दोनों को ऐसे select करके और जहां तक भी मुझे यह numbering बनानी है इसको click करके और मैं इचे drag कर आपको option समझा सकूँ तो Excel अगर आपको आता है तो आपको यह बाते सारी पता ही होंगी और अगर आपने Excel नहीं सीखा तो आप मेरे Excel के tutorials जो है वो देख सकते हैं जिससे आपका basic जो concept Excel का वो clear हो जाए सारी जो main main बाते हैं और यहां पर मैंने मान लीजिए marks लिखे तो इस इसमें फाइदा गया आप जैसे numbering या फिर को एक्स्ट्रा option कर सकते हैं अब इसमें मुझे इन सबी नम्रों का total करना है तो MS Word में total कर सकते हैं आप लेकिन इतना असानी तरीक़्े से आसान तरीक़्े से नहीं कर सकते कि बिल्कुल formula लगते एकदम सभी अजारों नम्रों का total हो जाए MS Word में थोड़ा अलग काम होता है एक्सल में अलग काम होता है तो अभी मैंने जैसे माली जी इन सब का total करना है तो मैं सिर्फ keyboard में alt और equal to का symbol प्रेस करूंगा और समवाला formula आटोमेटी का जाएगा और मैंने एंटर कर दिया तो इतना आसान है कि इसका table ऐसे बन जा जाएगी आपने formula of formatting जो भी करने है कर दिया उसके बाद आपको इस box के बाहर क्लिक करना है तो इस box के बाहर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एक्सल की वो जो अपने table बनाई है वो table आपकी यहाँ पर आ जाएगी अगर आप बाद में इस table में changing करना चाहते हैं तो आपको क् box के बाहर जब क्लिक करेंगे तो बोडर समयत वो जो भी आपने editing करी है वो वैसे वैसे वहाँ पर MS word में आ जाएगी तो इस तरीके से आप Excel spreadsheet से एक्सल की कोई table यहाँ पर ला सकते हैं अभी मैं इसको control Z कर रहा हूँ back तो यह था हमारा पांचवा तरीका पहला तरीका था box वाला दूसरा तरीका insert table तीसरा draw table चोथा आप text से table में करमाट कर सकते हैं और पांचवा तरीका है एक्सल spreadsheet अब आजाते हैं last option पे quick table quick tables यह क्या हमारा चटा तरीका है sixth way of making table तो इसमें आपको quick table का मतलब क्या है बनी बनाई आपको table मिल जाएंगी बस आपने उसमें edit करना है और example इसमें यहाँ पर list दी हुई है अलग-अलग tables की और जो भी आप इसमें बनाना चाते हैं उस पर आप click कर सकते हैं और example मुझे यह table अच्छी लगी तो मैं इस table पर click कर रहा हूँ जैसी मैं इस table पर click करूँगा तो वो table यहाँ पर बन के आ जाएगी और फिर मैं इसमें बस अपना नाम वगेरा जो भी changing करन तो वो कर सकते हैं तो इस तरह के से आप अलग यह table बना कर और इसमें editing करके और अपनी बने मनाई table ले सकते हैं यह होता हमारा sixth way of making table यानि की छटा तरीका अभी मैंने इसको control Z कर दिया अब इसमें जब आप इस list में जाएंगे quick tables की तो किसी भी design पर किसी भी design पर जब आप अब राइट-click करते हैं तो आपके पास यह option आते हैं आप किसी भी design पर right click कर सकते हैं जैसे मैं इस पर right click करहां तो आपके पस यह options आएँगे यह सारे options जो कि इस table दो एक भी से लिटियर हैं तो यह सारे options मैं आपको cover page में भी करवा चुका हूं जब आप power page में right click करते हैं तब भी same options आते हैं अगर आपको table वाले ये सारे options सीखने हैं तो मेरी जो पिछली वीडियो थी previous tutorial था वो आप देख सकते हैं जिसमें हमेने pages में cover page के सारे options बता रखें तो आप ये वाले options वहाँ पर कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको ये options नहीं बता रहा इसमें आपको और table के सारे option देख सबूँ तो उसके लिए आपको क्या करना है इस table वाले option पर right click करके और इसको add to quick access toolbar करना है जैसे आप add to quick access toolbar क्लिक करेंगे तो उपर ये यहाँ पर table का button बन जाएगा तब आप किसी भी menu में हो आप इस पर सिधा click करके और यहाँ से table बना सकते हैं तो ये मैंने आपको कई videos में बताया भी हो है कि आप quick access toolbar में कोई भी option कोई भी command इसके अंदर add कर सकते हैं right click करके और आपने इसको अटाना है तो आप right click करके remove वाले option से अटा सकते हैं तो ये था हमारा जो topic six ways of making table in MS Word यानि कि छे तरीके अलग अलग तरीके से आप कैसे table बना सकते ह नेक्स्ट वीडियो में हम सिखेंगे table बनाने के बाद जो आपके ये design tab वाले options और layout वाले options होते हैं next video tutorials में मैं आपको A to Z one by one सारे options सिखाऊंगा तो इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं next वीडियो में एक नई knowledge के साथ एक नई tutorial के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल और स्वस्तरी जै हिंद जै भारत